जय श्री कृष्ण दोस्तों, BSSharmaFamily में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको मकर संक्रांति का महत्व, उसकी पूजन विधि और साथ में आपको मकर संक्रांति की व्रत कथा सुना रही हूँ कि आपको मकर संक्रांति पर किस प्रकार पूजन करना चाहिए, क्या दान पुण्य करना चाहिए जिससे आपको कई गुना फल मिले। दोस्तों, उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बगल में बेल आइकन को दबा दे जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहले मकर संक्रांति क्यों मनाई जाती है? मकर संक्रांति के दिन सूर्यदेव एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं, इसीलिए इसको मकर संक्रांति कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने उनके घर जाते हैं, अर्थात सूर्यदेव जब धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। क्योंकि शनिदेव मकर राशि के स्वामी हैं, इसीलिए इस पर्व को मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। सूर्य के धनु राशि से मकर राशि पर जाने का महत्व इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि इस वक्त सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण को जाते हैं और उत्तरायण देवताओं का दिन माना जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार 14 दिसंबर से 14 जनवरी तक का समय संक्रांति के अनुसार खर मास कहलाता है और खर मास में किसी भी अच्छे काम को नहीं किया जाता। 14 जनवरी यानी मकर संक्रांति से पृथ्वी पर अच्छे दिनों की शुरुआत होती है। इस दिन इलाहाबाद में गंगा, यमुना, सरस्वती के संगम पर माघ मेला लगता है। यहाँ स्नान करने का बड़ा महत्व है। माघ मेले का पहला स्नान मकर संक्रांति से शुरू होकर शिवरात्रि के आखिरी स्नान तक चलता है। दोस्तों, मकर संक्रांति का व्रत और पूजा विधि। मकर संक्रांति पर भगवान सूर्य की पूजा की जाती है, उन्हें जल चढ़ाया जाता है। कई जगहों पर लोग सूर्य देवता के लिए व्रत भी रखते हैं, अपनी श्रद्धा अनुसार दान पुण्य करते हैं। मकर संक्रांति के दिन सुबह सूर्योदय से पहले उठकर नहाने के पानी में तिल मिलाकर नहाएं। इसके बाद लाल कपड़े पहने, दाहिने हाथ में जल लेकर पूरे दिन बिना नमक खाए व्रत करने का संकल्प करें। सुबह के समय सूर्यदेव को तांबे के लोटे में शुद्ध जल चढ़ाएं। इस जल में लाल फूल, लाल चंदन, तिल और थोड़ा सा गुड़ मिलाएं और सूर्य देवता को जल चढ़ाते हुए तांबे के बर्तन में जल गिराएं। तांबे के बर्तन में इकट्ठा किया हुआ जल किसी पौधे में या मदार के पौधे में डाल दें।
और सूर्य देवता को नमस्कार करते हुए बोले, ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम सप्ताचर्ये नमः, ओम सावित्रे नमः, ओम मार्तांडाय नमः, ओम वैष्णवे नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम भानवे नमः, ओम मारीच्याय नमः। इस प्रकार आप किसी भी सूर्य मंत्र को बोलकर उनको जल अवश्य अर्पित करें। भगवान सूर्य की पूजा करने के बाद तिल, उड़द दाल, चावल, गुड़, सब्जी, कुछ धन अगर संभव हो तो वस्त्र भी किसी ब्राह्मण को दान करें। इस दिन भगवान को तिल और खिचड़ी का भोग लगाना चाहिए और ब्राह्मण को भोजन अवश्य कराना चाहिए। अब कथा सुनाते हैं। श्रीमद् भागवत एवं देवी पुराणों के मुताबिक शनि महाराज का अपने पिता से बैर भाव था, क्योंकि सूर्यदेव ने उनकी माता छाया को अपनी दूसरी पत्नी संज्ञा के पुत्र यमराज से भेदभाव करते देख लिया था। इस बात से नाराज होकर सूर्यदेव ने छाया और उनके पुत्र शनि को अपने से अलग कर दिया था। इससे शनि और छाया ने सूर्यदेव को कुष्ठ रोग का श्राप दे दिया था। पिता सूर्यदेव को कुष्ठ रोग से पीड़ित देखकर यमराज को काफी दुखी हुए। यमराज ने सूर्यदेव को कुष्ठ रोग से मुक्त करवाने के लिए तपस्या की, लेकिन सूर्य ने क्रोधित होकर शनि महाराज के घर कुंभ, जिसे शनि की राशि कहा जाता है, उसे जला दिया। इससे शनि और उनकी माता छाया को कष्ट भोगना पड़ रहा था। यमराज ने अपनी सौतेली माँ और भाई शनि को कष्ट देखकर उनके कल्याण के लिए पिता सूर्य को काफी समझाया। तब जाकर सूर्यदेव शनि के घर कुंभ में पहुंचे। कुंभ राशि में सब कुछ जला हुआ था। उस समय शनि देव के पास तिल के अलावा कुछ नहीं था, इसीलिए उन्होंने काले तिल से सूर्य देवता की पूजा की। शनि की पूजा से प्रसन्न होकर सूर्यदेव ने शनि को आशीर्वाद दिया। शनि का दूसरा घर मकर राशि मेरे आने पर धन धान्य से भर जाएगा। तिल के कारण ही शनि को उनका वैभव फिर से प्राप्त हुआ था, इसीलिए शनिदेव को तिल प्रिय है। इसी समय से मकर संक्रांति पर तिल से सूर्य एवं शनि की पूजा का नियम बना हुआ है। पौराणिक कथाओं के अनुसार मकर संक्रांति के दिन गंगा जी भागीरथ के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होते हुए सागर में जा मिली थी, इसीलिए आज के दिन गंगा स्नान का विशेष महत्व है। मकर संक्रांति को मौसम में बदलाव का सूचक भी माना जाता है। आज से वातावरण में कुछ गर्मी आने लगती है, फिर बसंत ऋतु के बाद ग्रीष्म ऋतु का आगमन होता है। कुछ अन्य कथाओं के अनुसार मकर संक्रांति के दिन देवता पृथ्वी पर अवतरित होते हैं और गंगा स्नान करते हैं। इस वजह से भी गंगा स्नान का आज विशेष महत्व माना जाता है। महाभारत में में भीष्म पिता ने अपनी देह त्यागने के लिए मकर संक्रांति के दिन का ही चयन किया था। मकर संक्रांति से सूर्य उत्तरायण होते हैं। उत्तरायण देवताओं का दिन माना जाता है और मान्यताओं के माने तो उत्तरायण में मृत्यु होने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। जैसे कि हम पहले भी बता चुके हैं कि 14 दिसंबर से 14 जनवरी तक का समय खरमास होता है। खरमास में मांगलिक काम नहीं होते, लेकिन मकर संक्रांति के साथ ही शादी, ब्याह, मुंडन, जनेऊ, नामकरण जैसे शुभ काम की शुरुआत हो जाती है। मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर विष्णु भगवान की पूजा का विधान है। शास्त्रों और पुराणों में कहा गया है कि माघ मास में नित्य तिल से भगवान विष्णु की पूजा करने वाला पाप मुक्त होकर मोक्ष प्राप्त करता है। अगर पूरे महीने तिल से नारायण की पूजा नहीं कर पाते तो मकर संक्रांति के दिन नारायण की तिल से पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से जाने अनजाने में हुए पापों से मुक्ति मिलती है। मकर संक्रांति के दिन गंगा स्नान करने पर सभी कष्टों का निवारण होता है। इस दिन दिया गया दान विशेष फल देने वाला होता है। मान्यता है कि इस अवसर पर दिया गया दान सौ गुना बढ़कर पुनः प्राप्त होता है। इस दिन शुद्ध घी एवं कंबल का दान मोक्ष की प्राप्ति कराता है। इस प्रकार दोस्तों, मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। आप इस दिन अवश्य दान पुण्य करें और श्री हरि भगवान की कृपा प्राप्त करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।